Good morning everyone. So आज हम डिस्कस करेंगे हमारे Current Affairs 3 September के। तो देखते हैं आज हमारे क्वेश्चंस कौन से रहेंगे। एंड इस वीडियो को लेकर आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है Dr Vipan Goyal. सो आगे बढ़ते हैं। आप मुझे डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर जुड़ सकते हैं, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter and Gmail ID के साथ। इस लेक्चर की पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर मिल जाएगी जो Dr Vipan Goyal के नाम से है, और आप मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं Dr Vipan Goyal के नाम से। बाकी आप किसी भी सोशल मीडिया के ऊपर मुझे फॉलो कर सकते हैं और इंस्टाग्राम, टेलीग्राम के आज टेलीग्राम के ऊपर, ट्विटर के ऊपर भी मैं काफ़ी एक्टिव रहता हूँ। सो नेक्स्ट है हमारे दो पेड कोर्सेज आते हैं, आप परचेज कर सकते हैं। जीएस कोर्स आता है हमारा और दूसरा आता है हमारा जनरल अवेयरनेस का एमसीक्यू कोर्स। दस हज़ार एमसीक्यू कोर्स है, इसके अंदर हमने सारे चैप्टर वाइज जो है एमसीक्यू डिस्कस किए हैं। और जीएस कोर्स के अंदर हमारा थियरी का कोर्स है, आप परचेज कर सकते हैं। तो अगर आप जीएस कोर्स थियरी वाला परचेज करेंगे तो आपको VIP five hundred coupon code use करना है और डिस्काउंट ले सकते हैं। और दस हज़ार अगर ये एमसीक्यू कोर्स कर रहे हैं तो आप इसके अंदर ईएमआई भी अवेलेबल है, तो ये भी आप कोर्स परचेज कर सकते हो। तो आप परचेज कैसे करोगे, तो आपको करना क्या है, Study IQ आपको ऐप डाउनलोड करनी है। जैसे आपने Study IQ ऐप डाउनलोड करी, होम पेज के ऊपर आपको नजर आएगा बेस्ट सेलिंग कोर्स। तो यहाँ पे बेस्ट सेलिंग कोर्स में व्यू ऑल के ऊपर दबाना है और यहाँ पे आपको तीसरे चौथे नंबर के ऊपर मेरा जीएस कोर्स दिख जाएगा, जो बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव किसी भी exam के लिए आपको हेल्प करेगा। किसी भी state exam, SSC, railway, defence, कहीं पे भी कुछ पढ़ रहे हो आप तो इसमें आपको हेल्प करेगा। और दूसरा हमारा टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स है, इसमें भी मैंने डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के सारे क्वेश्चन कवर किए हैं, तो ये आपको लास्ट में नज़र आ जाएगा, तो आप परचेज कर सकते हैं। तो चलिए जी, अब हम चलते हैं अपने सेशन की तरफ, हमारे क्वेश्चंस की तरफ। तो पहला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है। हमारे लोकसभा की जो सेक्रेटरी हैं वो कौन अपॉइंट हुए हैं सितंबर एक से। एक सितंबर से लोकसभा के सेक्रेटरी कौन हैं, तो उनका नाम है that is Utpal Kumar Singh. Answer is C, A option, Utpal Kumar Singh is the correct answer. Very very important. अब बात यहाँ पे ये है कि उत्पल उत्पल कुमार सिंह हो गए। और अभी अगर मैं बात करता हूँ लोकसभा की, तो लोकसभा के जो स्पीकर हैं उनका नाम क्या है, ओम बिरला, जो राजस्थान कोटा से हैं। ओम बिरला राजस्थान कोटा से हमारे लोकसभा स्पीकर हैं और इन्होंने जो है राजस्थान कोटा के अंदर एक जो है कैंपेन लॉन्च करी थी, एक अभियान लॉन्च किया था, that is सुपोषित सुपोषित माँ अभियान, सुपोषित माँ अभियान जो है इन्होंने स्टार्ट किया था, जिसमें जो है सत्रह किलोग्राम डाइट जो है हर एक फैमिली को, हर एक प्रेग्नेंट वीमेन को प्रोवाइड करी जाएगी, थाउजेंड प्रेग्नेंट वीमेन को प्रोवाइड करी जाएगी। ये ओम बिरला जी ने ये स्टार्ट करी थी राजस्थान कोटा के अंदर। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, उत्पल कुमार सिंह। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने बंद कर दिया है बिजनेस डूइंग बिजनेस रिपोर्ट डालनी, क्योंकि बहुत सारी इरेगुलरिटीज़ आ रही थी। मतलब क्या है, कौन सी ऐसी समिति है, कौन सी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें अनियमितताओं को के बाद जो है आपके अनियमितताओं के बाद जो है प्रकाशन को रोक दिया है, किसके लिए, that is doing business report के लिए। This is very important. और ये कौन सा बैंक है जी हमारा, World Bank. Super important question है। पहले वर्ल्ड बैंक जो है डूइंग बिजनेस रिपोर्ट देता था, अब इन्होंने बंद कर दिया है। वर्ल्ड बैंक की अगर मैं बात यहाँ पे ये बनेगा सी ऑप्शन, ठीक है, ऊपर टिक हो गया, बट हाँ बी सी ऑप्शन बनेगा, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आपको ताकि कन्फ्यूजन ना हो। वर्ल्ड बैंक ये रिपोर्ट देता था, अभी इसने पॉज कर दिया है, बंद कर दिया है। वर्ल्ड बैंक के जो हेडक्वार्टर हैं वो कहाँ पे हैं? वॉशिंगटन के अंदर हैं। डेविड मेलपास जो हैं इनके, that is the president of the World Bank, super important. अभी कोविड नाइन्टीन हुआ था, अभी भी चल ही रहा है। कोविड नाइन्टीन के अंदर जो है वर्ल्ड बैंक ने इंडिया को कितना सपोर्ट दिया था? एक बिलियन डॉलर का, एक बिलियन डॉलर का सपोर्ट दिया था। अब्बास झा, याद होगा आपको ये नाम, मैंने आपको पहले भी बताया है। अब्बास झा जो है ये वर्ल्ड बैंक के पर्सन अपॉइंट, वर्ल्ड बैंक की तरफ से पर्सन अपॉइंट हुए हैं, जो आपके साउथ एशिया के अंदर, साउथ एशिया के अंदर कोई भी आपका क्लाइमेट चेंज होगा, डिजास्टर मैनेजमेंट होगा, उसके लिए पर्सन अपॉइंट किए गए हैं Abbas Jha. Super super important question है। एंड वर्ल्ड बैंक ने अभी एक रिसेंट रिपोर्ट दी थी पॉवर्टी के लिए, गरीबी के लिए, उसने बोला था कि 60 मिलियन पीपल, 60 मिलियन पीपल जो हैं वो 2020 के अंदर पॉवर्टी लाइन में आएंगे। और वर्ल्ड बैंक ने ही हमारे एमएसएमईज के लिए, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए कितना पैसा दिया था? साढ़े सात सौ मिलियन डॉलर दिया था। ये भी आपको याद रखना है, ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर इसमें क्या बन गया? World Bank is the correct answer, विश्व bank is the right one. कौन सी सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स ने लॉन्च किया है मोबाइल ऐप पेंशन कॉर्नर, ताकि जो है जो आपके रिटायर्ड पर्सन पर्सनल्स हैं उनको जो है प्रॉपर तरीके से आपको that is pension मिलती रहे। तो वो कौन सी आपकी uh, सेना बल है? That is called Central Industrial Security Force. तो आंसर इज डी ऑप्शन, केंद्रीय औद्योगिकी सुरक्षा बल आता है, आंसर इज डी ऑप्शन. अभी मैं आपको बताता हूँ कि जो सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेज होती हैं ये आपके मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर आती हैं, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के। This is super important question, clear. अभी एक चीज़ आपको और बताना चाहूँगा कि जो आई मीन टू से यहाँ पे तो दैट्स इट, इतना याद करो, बाकी हम आगे याद करते हैं। यहाँ पे चलो मैं एक और बताता हूँ, मोबाइल ऐप की जब बात आ रही है ना तो दो तीन ऐप लॉन्च हुई थी अभी रिसेंटली, तो वो याद कर लो। जैसे कोविड नाइन्टीन के लिए ऐप लॉन्च करी थी सोनू सूद, जो गरीबों के मसीहा थे, आ, मसीहा हैं, अभी भी चल, अभी भी वो काम कर रहे हैं। प्रवासी रोजगार ऐप, प्रवासी रोजगार app, this is very very important. तो प्रवासी रोजगार ऐप जो है सोनू सूद जी द्वारा लॉन्च करी गई है, जितने भी माइग्रेंट्स लेबर हैं उनको जॉब अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करने के लिए। प्रकाश जावड़ेकर जो हमारे यूनियन यूनियन इन्वायरमेंट मिनिस्टर हैं, इन्होंने कुर्मा कुर्मा जो है मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च करी थी ताकि जो है आपके इंडियन टर्टल्स को देखा जा सके और इंडियन टर्टल्स को हम जो है ट्रैक कर सके, इंडियन टर्टल्स को। सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी रिसेंटली एमपी स्टेट ने भी एक ऐप लॉन्च करी थी जो टूरिस्ट को जो है अट्रैक्ट कर सकता है, इंतज़ार आपका, इंतज़ार आपका जो है ये इन्होंने लॉन्च करी थी। सुपर सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, this is very very important. Answer इसमें डी ऑप्शन बनेगा।
इट्स आसरा संपूर्ण पोषण और विद्या कनुका, ये स्कीम्स हैं, ये कौन से राज्य की स्कीम्स हैं? देखिए विमेन एम्पावरमेंट के लिए बात आती है और ये जो स्टेट्स हैं ये कौन सी I mean to say states की हैं, ये आंध्र प्रदेश की हैं। आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा। सो, आसरा, संपूर्ण पोषण, घर देना, खाना देना और विद्या कनुका जो है ये सारी एम्पावरमेंट प्रोवाइड करना, ये स्टेट है Andhra Pradesh is the correct answer. Andhra Pradesh की बात करता हूँ तो आंध्र प्रदेश की जो कैपिटल है अमरावती है, अमरावती है और ये हमारे सीएम हैं Andhra Pradesh, that is Y S Jaganmohan Reddy, Y S Jaganmohan Reddy. और, और जो यहाँ के गवर्नर हैं उनका नाम क्या है? Vishwa Bhushan Harichandan, Vishwa Bhushan Harichandan, this is super important, Harish Harichandan, super super important question है, क्लियर। अभी आंध्र प्रदेश ने जो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को बेचने के लिए ई कॉमर्स लॉन्च किया था, दैट इज़ पोर्टल लॉन्च किया था वो, that is called Andhra green portal, Andhra green portal, super important. Andhra एक स्टेट, आंध्रा स्टेट और भी न्यूज़ में थी क्योंकि ये पहली स्टेट थी जिसने ऑनलाइन वीट एक्सचेंज के लिए बात करी थी, online waste sorry online waste exchange के लिए बात करी थी, जो हमारी आंध्र प्रदेश है। सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर इसमें क्या बनेगा? That is B option is the correct one. NITI Aayog ने जो है एक लॉन्च करा है, कैंप लॉन्च करा है Indian component of nationally determined contribution transport initiative for Asia programme. Transport initiative for Asia programme जो है ये इंडिया के counterpart that is NITI Aayog ने लॉन्च किया है और इसकी ड्यूरेशन क्या है, इस प्रोग्राम की ड्यूरेशन क्या है, ये है फोर इयर्स। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? C option is the correct answer, four और year is the correct answer. Super important question है, क्लियर। और इसके अंदर जो है आपके लॉन्ग टर्म जो आपके टारगेट्स हैं उसको अचीव करने के लिए, सेक्टोरल कॉन्ट्रीब्यूशन के लिए, वेरियस इंटरवेंशंस प्रोवाइड करने के लिए यहाँ पे बात करी जाती है। अब एक चीज़ आपको और बताता हूँ कि नीति आयोग जो है दो तीन चीज़ों के लिए न्यूज़ में भी था। नीति आयोग ने जो है पीरामल फाउंडेशन, पीरामल फाउंडेशन के साथ मिलके जो है जो आपके बूढ़े लोग हैं उनके लिए जो है ये कैंपेन लॉन्च करी थी, सुरक्षित दादा दादी एंड नाना नानी प्रोग्राम, सुरक्षित दादा दादी एंड नाना नानी अभियान जो है लॉन्च किया था, नीति आयोग द्वारा ये लॉन्च किया गया था। नीति आयोग ने जो है एक बिहेवियरल कैंपेन लॉन्च करी थी, navigating the normal, navigating the normal, super important question है। और नीति आयोग ने इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट फोरम के साथ मिलकर एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया था, decarbonising, decarbonising transport in India, यानी कि आपका जो कार्बन निकलता है उसको ख़त्म करने के लिए डीकार्बोनाइजिंग ट्रांसपोर्ट इन इंडिया जो है लॉन्च किया गया था। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो क्या बनेगा आपका, that is C option is the correct answer. NITI Aayog की बात करते हैं तो नीति आयोग के जो चेयरपर्सन हैं वो हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं और प्लस जो दैट इज़ सीईओ हैं वो कौन है? अमिताभ कांत हैं, सुपर इंपॉर्टेंट है। और इनके जो वाइस चेयरपर्सन है उनका नाम क्या है? राजीव कुमार। तो ये भी आपको याद रखना है। तो आंसर इसमें क्या बन गया जी आपका? Four year is the correct answer. So next चलते हैं जी अगला क्वेश्चन की तरफ। तो ये देखिए जी क्या है आपका national determinant contribution transport Asia for transport initiative for Asia. ये इंडियन कंपोनेंट है, ये आपको बात करता है किक ऑफ इवेंट 27 अगस्त, ये आपको पता होना चाहिए। चलिए जी आगे अगला क्वेश्चन है आयका ताकाहाशी। आयका ताकाहाशी जो हैं ये एक खिलाड़ी हैं, ये कौन से देश के खिलाड़ी हैं जिन्होंने अभी रिटायरमेंट ली है? तो पहले तो ये कौन सी गेम की हैं? तो दैट इज़ बैडमिंटन. आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा। B option is the correct answer. Badminton की अगर मैं बात करता हूं तो हमारे देश में बहुत जो है बड़े इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, that is PV Sindhu, PV Sindhu और Saina Nehwal, PV Sindhu and Saina Nehwal, this is very very important, ये आपको याद रखना है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा? Badminton is the correct answer. Reliance Retail Venture Limited, इन्होंने एक्वायर किया है Future Groups retail wholesale logistics and warehouse business. कितनी अमाउंट में जो है इन्होंने एक्वायर किया है रिलायंस रिटेल ने? तो ये एक्वायर किया है चौबीस हज़ार सात सौ तेरह करोड़ रुपए के अंदर। आंसर इज ए ऑप्शन, चौबीस हज़ार एक सौ चौबीस हज़ार सात सौ तेरह करोड़ रुपए। Answer is very very important. तो आंसर बनेगा जी ए ऑप्शन। अभी जो गूगल है, गूगल ने बोला है कि हम इन्वेस्ट कर रहे हैं इंडिया के अंदर आपके रिलायंस जियो प्लेटफॉर्म के अंदर कितना billion, four point five four point five billion dollar invest कर रहे हैं रिलायंस जियो प्लेटफॉर्म के अंदर, जो गूगल कर रही है। गूगल के headquarter that is in the California and उसके बाद जो है गूगल के सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई। सुंदर पिचाई, देखिए जी इंपॉर्टेंट है। आंसर इसमें ए ऑप्शन बनेगा, चौबीस हज़ार सात सौ तेरह करोड़। तो देखिए जी ये है Reliance Retail buys Future Group business चौबीस हज़ार सात सौ तेरह करोड़ रुपए, तो ये याद रखना है। Who has been elected as the president of African Development Bank Group? African Development Bank Group के जो प्रेसिडेंट हैं, अध्यक्ष हैं, वो कौन नियुक्त किए गए हैं? पहली बात तो अफ्रीकन डेवलपमेंट बैंक के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? That is in the Abidjan, Abidjan के अंदर हैं। और किन्हें अपॉइंट किया गया है ये आपको इंपॉर्टेंट है, that is Akinwumi Adesina, Akinwumi Adesina. तो आंसर इसमें क्या बनेगा? D option is the correct answer, very very important. अभी रिसेंटली जो है एडीबी के बैंक के भी आपको याद कर लो, बहुत न्यूज़ में रहा है। एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? मनीला, मनीला के अंदर हैं, फिलीपींस के अंदर हैं। मासासुगु आसाकावा, मासासुगु आसाकावा जो हैं ये एडीबी बैंक के प्रेसिडेंट हैं। और एनडीबी का भी याद कर लो, New Development Bank, New Development Bank के जो हेडक्वार्टर हैं that is in the Shanghai, और प्रेसिडेंट अभी रिसेंटली अपॉइंट किए गए थे that is called Marcos Prado, Marcos Prado Troyjo, Marcos Prado Troyjo, this is super important question, clear. और अभी जो है A I I B, Asian infrastructure Asian infrastructure Asian infrastructure bank जो है आपका, जो ये इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे, बीजिंग चाइना के अंदर हैं। और अभी इनके भी जो है प्रेसिडेंट अपॉइंट किए थे जिनका नाम है जिन लिक्वन, ये भी आपको याद रखना है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा भाई, डी ऑप्शन बनेगा, अकिनवुमी अदिसीना। पहली विमेन डीजी जो हमारी bureau of civil aviation security की बनी है। नागरिक उड्डयन जो सुरक्षा ब्यूरो की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है इनमें से, तो इनका नाम है उषा पधे, उषा पाढ़े। आंसर इसमें क्या बनेगा, बी ऑप्शन बनेगा। हमारे सिविल एविएशन मिनिस्टर कौन है, हरदीप सिंह पुरी है। और हमारे एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है I C A O, international civil aviation organisation, इसके जो हेडक्वार्टर हैं that is in the Montreal, Montreal Canada के अंदर हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्लियर। और एक चीज़ और आपको बता बता देता हूँ, केरला के अंदर जो है फर्स्ट विमेन डीजीपी बनी है, केरला के अंदर फर्स्ट फीमेल फीमेल डीजीपी, उनका नाम क्या है, Sreelekha, R Sreelekha, R Sreelekha. Super important question है। अभी महाराष्ट्र की जो पहली इलेक्शन कमिश्नर थी उनका अभी देहांत हुआ है, उनका नाम क्या है, Neela Satyanarayan, Neela Satyanarayan. Super important question है, क्लियर। और जब हमारा air force day, sorry army day था, जब हमारा आर्मी डे था पंद्रह जनवरी को, पंद्रह जनवरी को, तो हमारी जो लड़की गई थी, फीमेल गई थी, उनका नाम क्या था, captain Tania Shergill, captain Tania Shergill, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो आंसर इसमें क्या बन गया भाई, answer is B option, Usha Padhee. According to the United Nation chief, global tourism has lost how much amount in the five months from the coronavirus? यानी कि यूनाइटेड नेशन के चीफ ने बोला है कि जो ग्लोबल टूरिज्म है वो पाँच महीने में कितना नुकसान खा के बैठ गया है, तो वो है यूएसडी 320 बिलियन डॉलर। 320 बिलियन डॉलर जो है, अरब डॉलर जो है, ये आपका इतना नुकसान हुआ है। यूनाइटेड नेशन की अगर मैं बात करता हूँ तो यूनाइटेड नेशन 24 अक्टूबर 1945 को बना था, जिसके कारण 24 अक्टूबर को हम यूएन डे कहते हैं। और यूनाइटेड नेशन के चीफ का जो नाम है that is Antonio Guterres, Antonio Guterres, this is super important. And Antonio Guterres जो हैं ये कहाँ से हैं, पुर्तगाल से हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और यूएन के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं, that is in the New York. Super important question है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्लियर। अभी हम बात करते हैं टूरिज्म के ऊपर, तो अभी मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने जब हमारा 21 जून था, that is international yoga day, ministry of tourism ने क्या था, एक हफ्ता कैंपेन चलाई थी और yoga at home yoga with family के नाम से वीकली कैंपेन थी जो 15 तारीख को चली थी। Super important, clear. और हमारे मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने ही फोर्टी फर्स्ट वेबिनार किया था और उस वेबिनार का जो नाम था दैट इज़ कॉल्ड नाड़ी विज्ञान। नाड़ी विज्ञान जो किसके लिए बात करता था, स्पाइनल डिसऑर्डर के लिए बात करता था, आ, करता है मतलब, ठीक है। और जो ग्लोबल टूरिज्म के लिए जो आ, एक और चीज़ याद करो, अभी हमने मध्य प्रदेश बात करी थी, मध्य प्रदेश में इन्होंने ऐप लॉन्च करी थी इंतज़ार आपका, तो जो टूरिज़्म के वो प्रमोट करता है। और हमारे टूरिज़्म मिनिस्टर जो हैं वो कौन है, जो ऑफिशियल होल्डर हैं, that is called Prahlad Singh Patel. Prahlad Singh Patel super important question है, Prahlad Singh Patel very very important. तो आंसर इसमें क्या बनेगा, सी ऑप्शन बनेगा, 320 अरब dollar is the correct one. Next question देखिए, जॉय रूबी, जॉय रूबी जो हैं ये अभी इनका रिसेंटली हाल ही में देहांत हुआ है। ये को क्रिएटर थे कौन से फे-, फेमस कार्टून सीरीज़ के, तो ये को क्रिएटर थे that is Scooby Doo, Scooby Doo के ये क्रिएटर थे। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, A option is the correct answer, Scooby Doo is the correct answer, A option बनेगा करेक्ट वन। कौन से फार्मूला वन रेसर ने जीता है Belgian Grand Prix 2020? Belgian Grand Prix 2020 जो जीता है वो जीता है लुइस हैमिल्टन मर्सिडीज से, दूसरे नंबर पे थे वाल्टेरी बोटास मर्सिडीज से, मैक्स वर्स्टेपेन रेड बुल से थे। तो आंसर इसमें क्या बनेगा भाई, आंसर बनेगा Lewis Hamilton, answer is D option. और ये कौन सी कार चलाते हैं, मर्सिडीज़ की कार चलाते हैं। और अभी, अ, बात कर लेते हैं लुइस हैमिल्टन की, ये कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, यूके से बिलोंग करते हैं। यूके की करेंसी क्या है, पाउंड स्टर्लिंग है और, अ, कैपिटल है लंदन। लंदन के अंदर हेडक्वार्टर हैं एमनेस्टी इंटरनेशनल के, और एमनेस्टी इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स के लिए काम करती है। अभी बात करेंगे लुइस हैमिल्टन के ऊपर। लुइस हैमिल्टन जो है इन्होंने अभी रिसेंटली जो है हंगेरी, अ, हंगेरियन, हंगेरियन ग्रैंड प्रिक्स जो है जीता था, और इन्होंने स्टायरियन, स्टायरियन ग्रैंड प्रिक्स भी जीता था। दोनों इंपॉर्टेंट है, ये दोनों लुइस हैमिल्टन ने जीते थे। वर्ल्ड रिकॉर्ड है ये, मतलब वर्ल्ड में जीते हैं रेसर की बाइक, ब-, रेसर आपकी कार रेस की, ये मोटर रेस की जो है ये, आ, मतलब ये रेस होती है। तो आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। इंडिया और कौन सी कंट्री ने ज्वाइंट विनर्स घोषित किए हैं 2020 online FIDE chess olympiad? FIDE is called, what is FIDE? FIDE क्या है? फेडरेशन इंटरनेशनल दे चेस। तो ये इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? पहले तो लॉसेन के अंदर हैं, स्विट्जरलैंड के अंदर हैं फाइड के हेडक्वार्टर, ठीक है। अभी बात यहाँ पे ये है इंडिया और कौन सी कंट्री ने ज्वाइंट विनर बने हैं और चेस ओलंपियाड के अंदर, तो वो है कंट्री हमारी दैट इज़ रशिया। आंसर इसमें क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा। रूस ने और इंडिया जो है दोनों मिलके जीते हैं। सुपर सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी बात करते हैं रशिया की, तो रशिया की जो कैपिटल है दैट इज कॉल्ड मॉस्को और करेंसी है रूबल। और एक चीज़ और याद रखनी है, र-, जो रशिया है आपका, अ, रशिया के जो, अ, प्रेसिडेंट है that is called Vladimir Putin. Vladimir Putin, this is super important question. और पुतिन 2036 तक जो हैं आपके राष्ट्रपति रहेंगे रशिया के। और रशिया हमारे देश को S four hundred, S four hundred air defence system provide करने वाला है 2025 तक, 2025 तक। और रशिया अभी रिसेंटली जो है आपकी पहली सैटेलाइट उन्होंने लॉन्च करी है आर्कटिक के लिए, आर्कटिक क्लाइमेट को जज करने के लिए। और वो सैटेलाइट कौन सी है? That is called Arktika, it's called arc, Arktika, Arktika M, ये लॉन्च करी है। This is super important question. तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? Answer is B option, Russia is the correct one.
कौन सी कंपनी ने जो है ऑफिशियल पार्टनर बने हैं इंडियन प्रीमियर लीग तीन साल के लिए 2020 से लेकर 2022 तक? तो ये बनी है अन अकेडमी। अन अकेडमी ये बनी है और ये एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है। आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? ए ऑप्शन बनेगा। Which bank has approved one billion dollar loan for the construction of the Delhi Meerut regional rapid transit system in India? किस बैंक ने भारत में Delhi Meerut regional rapid transit system के निर्माण के लिए भारत को एक बिलियन डॉलर एक बिलियन डॉलर ऋण को मंजूरी दी है? तो ये कौन सा बैंक ने दी है? That is Asian Development Bank. Answer इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा, Asian Development Bank. Asian Development Bank के जो हेडक्वार्टर हैं that is in the Manila. Asian Development Bank के जो चीफ हैं मासासुगु आसाकावा हैं और इनके अभी रिसेंटली अपॉइंट किए गए हैं वाइस प्रेसिडेंट जिनका नाम है अशोक लवासा। अशोक लवासा जो हैं हमारे देश के अंदर इलेक्शन कमिश्नर थे। अभी इलेक्शन कमिश्नर हमारे देश में कौन अपॉइंट हो गए हैं? राजीव कुमार। ये भी आपको याद रखना है। और इंडिया को लड़ने के लिए आ, मतलब कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए three three million three million dollar जो है प्रोवाइड किया गया इंडिया की, इंडिया को प्रोवाइड किया गया। तो आंसर इसमें क्या बन गया आपका? सी ऑप्शन बन गया, एशियन डेवलपमेंट बैंक, एशियाई विकास बैंक। बीएसएनएल ने अभी ऑफिशियली लॉन्च किया है इंटरनेट प्रोटोकॉल टेलीविज़न। कौन की कौन सी सर्विस, आ, कौन सी हाँ इंटरनेट प्रोटोकॉल टेलीविज़न सर्विस जो ये सर्विस है ये कौन सी अवेलेबल, कौन सी स्टेट के अंदर जो है अवेलेबल है? तो ये अवेलेबल है आपकी केरल के अंदर। तो केरल के अंदर ये बात करी गई है। आंसर इसमें बी ऑप्शन बनेगा। अभी मैं बात करूंगा बीएसएनएल की। तो बीएसएनएल जो है अभी रिसेंटली पार्टनर किया है इसने एसबीआई के साथ, ताकि जो है ये भारत इंस्टा पे, भारत इंस्टा पे इन्होंने लॉन्च किया है। भारत इंस्टा पे सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत इंस्टा पे लॉन्च किया है। बीएसएनएल की बात करें तो बीएसएनएल के जो सीईओ हैं उनका नाम क्या है? Praveen Kumar, Praveen Kumar Purwar. This is super important question, clear. और उसके बाद जो है केरल की बात करते हैं, क्योंकि केरल के अंदर लॉन्च किया गया है। तो केरल की जो कैपिटल है that is called Thiruvananthapuram और इनके जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है Pinarayi Vijayan, Pinarayi Pinarayi Vijayan, super important question है। और इनके जो गवर्नर हैं that is called Arif Mohammad Khan, Arif Mohammad Khan, super important question है। अभी बात करेंगे हम अपने केरल के बारे में। तो केरल आ, केरल जो है, केरल आपके केरल के अंदर नेशनल पार्क है, जैसे कि आपका साइलेंट वैली नेशनल पार्क है, साइलेंट वैली नेशनल पार्क है। और यहाँ पे वायनाड, वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, याद रखना है। और यहाँ पे दो डांस फॉर्म बड़ी फेमस हैं, that is Kathakali and Mohiniyattam, very very important. Answer इसमें बी ऑप्शन बनेगा। पहला children newspaper the Young Minds जो है ये कौन सी स्टेट ने लॉन्च किया है? यंग माइंड्स जिसमें नए नए विचार होंगे, नए नए सीखने के लिए चीज़ें होंगी, तो ये लॉन्च किया है असम स्टेट ने। आंसर इज सी ऑप्शन बनेगा राइट आंसर। असम की जो कैपिटल है वो है दिसपुर और असम के जो सीएम हैं उनका नाम है सर्वानंदा सोनोवाल, सर्वानंदा सोनोवाल। और इनके जो गवर्नर हैं वो है जगदीश मुखी, जगदीश मुखी। अभी रिसेंटली जो है असम गवर्नमेंट ने जो है कोविड नाइन्टीन के चक्कर में जब मेडिसिन घर पे पहुंचानी थी तो धन्वंतरी, धन्वंतरी जो है स्कीम लॉन्च करी थी, धन्वंतरी स्कीम लॉन्च करी थी। असम की एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जिनका नाम है Dihang Patkai. Dihang Patkai is the wild life sanctuary. ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जिसको अभी रिसेंटली नेशनल पार्क का स्टेटस मिला है असम के अंदर। अभी नेशनल पार्क की बात कर रहे हैं तो ओरांग नेशनल पार्क है यहाँ पे, मानस नेशनल पार्क है, काजीरंगा नेशनल पार्क है, बहुत सारे नेशनल पार्क्स देखने को आपको मिलते हैं। और एक चीज़ और याद करो, पोबा पोबा फॉरेस्ट रिजर्व, यहाँ पे जो है पोबा फॉरेस्ट रिजर्व है जो असम के अंदर है, जिसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का स्टेटस प्रोवाइड कर दिया गया है अभी। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का ध्यान रखना है। दिहांग पटकई जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी थी, इसको नेशनल पार्क बना दिया। पोबा फॉरेस्ट को जो है आपने वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बना दिया असम के अंदर। आंसर इसमें क्या बनेगा? सी ऑप्शन बनेगा। Chief minister B S Yediyurappa जो है इन्होंने जो है flagged off the maiden roll on roll off train roll all roll on roll off train launch करी बेंगलुरु और कौन से शहर के बीच में? तो ये लॉन्च करी गई है आपकी सोलापुर के बीच में, बेंगलुरु और सोलापुर के अंदर। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा, वेरी इंपॉर्टेंट। और गुजरात जो है, गुजरात स्टेट हमारी पहली स्टेट बनी है जो माइग्रेंट्स को घर पहुंचाने के लिए इन्होंने श्रमिक स्पेशल ट्रेन चलाई थी, श्रमिक स्पेशल ट्रेन, सुपर इंपॉर्टेंट। और गुजरात के जो सीएम हैं that is Vijay Rupani, Vijay Rupani. Gujarat के अंदर एक जो है एक है Gir national park, super important है। गिर नेशनल पार्क जो है आपका एशियाटिक लाइन्स के लिए फेमस है, एशिया के लाइन्स के लिए फेमस है, शेरों के लिए फेमस है। आंसर इसमें डी ऑप्शन बनेगा। कौन सी कंट्री ने विड्रॉ कर लिया है it's called Kavkaz 2020 military exercise जो रशिया में होने वाली थी? तो ये किसने जो है मतलब वहाँ बाहर से बाहर निकल गए हैं कवकाज 2020 मिलिट्री एक्सरसाइज में? India is the correct answer. C option क्या बनेगा? राइट आंसर बनेगा। और इंदिरा एक्सरसाइज भी यहाँ पे होती है, इंडिया और रशिया की इंदिरा एक्सरसाइज भी देखने को मिलती है। अभी रिसेंटली जो है यूएस अफ्रीका, यूएस अफ्रीका जो है ये आपकी मिलिट्री एक्सरसाइज करते हैं, African lion, African lion military exercise करते हैं, इसको भी जो है कैंसिल कर दिया गया था अफ्रीकन लाइन को। और इंडिया और जापान, इंडिया और जापान जो है इन्होंने अभी रिसेंटली एक नेवल एक्सरसाइज करी थी, that is called पासेक्स, मैंने आपको बताया था पासेक्स। तो आंसर इसमें सी ऑप्शन बनेगा। रफाल फाइटर जेट जो हैं ये फॉर्मली इंड्यूस करी गए कौन से इंडियन एयरफोर्स के अंदर, कौन से भारतीय भारतीय से, भारतीय वायुसेना के जो है स्क्वाड्रन के अंदर जो है करे गए, तो ये करे गए गोल्डन एरो के अंदर। आंसर इसमें क्या बनेगा? ए ऑप्शन बनेगा correct answer, golden arrow is the correct answer. France की बात करते हैं तो फ्रांस के जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है एम्यूनल Macron, Emmanuel Macron super important है। और इनकी जो कैपिटल है that is called Paris, capital है पेरिस। और एक चीज़ आपको याद रखनी है, जब एयर राफेल जेटर की बात की गई तो राफेल जो है फ्रांस का है और प्लस ये कौन सी कंपनी बनाती है, डसॉल्ट बनाती है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब यहाँ पे बात आई है एयरफोर्स की, तो एयरफोर्स के जो चीफ हैं हमारे उनका नाम इंपॉर्टेंट है राकेश कुमार सिंह, राकेश कुमार सिंह भदौरिया, राकेश कुमार सिंह भदौरिया जो है इनका नाम है। और हमारा एयरफोर्स डे कब होता है, that is the October eight, October eight को। और हमारा नेवी डे कब होता है, चार दिसंबर को। और हमारा आर्मी डे कब होता है, पंद्रह जनवरी को। ये भी आपको याद रखना है। तो आंसर इसमें क्या बन गया आपका, A option is the correct answer. तो ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। बाकी इस लेक्चर की पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर मिलेगी, टेलीग्राम ग्रुप डाउनलोड कर लेना और इसमें आप जो है चैनल पे जुड़ जाना Dr Vipan Goyal के नाम से। सेवेंटी वन थाउजेंड के आसपास इसमें बच्चे हैं। और इंस्टाग्राम पे भी जुड़ सकते हो Dr Vipan Goyal के नाम से। इंस्टाग्राम और ट्विटर के ऊपर भी मैं काफ़ी एक्टिव रहता हूँ। और प्लस मेरे दो पेड कोर्सेज आते हैं, एक आता है जीएस कोर्स जो हमारा थियरी का कोर्स है और दूसरा हमारा आता है टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स जो हमारे चैप्टर वाइज हमने एमसीक्यू इसके अंदर कवर किए हैं। देखिए दोनों बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से मैंने सभी स्टेट सभी एग्जाम्स को फोकस करके बनाया। कभी कोई भी आप SSC, railway, defence, state PCS, state exam की तैयारी करते हो, आप दोनों कोर्सेज हेल्प करेंगे। जीएस कोर्स के अंदर जो है आप कोड लगा सकते हो वीआईपी फाइव हंड्रेड और general MCQ ten thousand MCQ course जो है आपका ईएमआई के ऊपर भी अवेलेबल है। तो इन कोर्सेज को आप परचेज कैसे करोगे, तो आपको करना क्या है, Study IQ की ऐप आपको डाउनलोड करनी है। जैसे आपने Study IQ ऐप डाउनलोड करी, होम पेज दिखेगा और यहाँ पे आपको दिखेगा बेस्ट सेलिंग कोर्स। तो बेस्ट सेलिंग कोर्स में यहाँ पे व्यू ऑल के ऊपर बटन दबाना, तीसरे चौथे नंबर के ऊपर आपको दिख जाएगा जीएस कोर्स और लास्ट में आपको दिखेगा आपका टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स। तो ये ध्यान रखिए और अपने कोर्सेज को परचेज करके अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। अच्छे से काम करिए, अच्छे से पढ़िए, डिस्ट्रैक्शन में मत जाइए। So thank you so much, good luck, take care.